हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे और आपके इस चैनल में। सो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप एक सी एस सी वी हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं, अगर आपने अभी तक डीजी पे लाइट का यूज़र आईडी और पासवर्ड नहीं बनाए हैं तो आप सभी को बता दें कि आप अपने खुद से डीजी पे लाइट का यूज़र आईडी और पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं विद इन 5 मिनट के अंदर। उसके बाद आप अपने डीजी पे लाइट के अकाउंट में भी लॉगिन कर सकते हैं। सो, आज के इस वीडियो में आप लोग कंप्लीट बताने वाले हैं कि डीजी पे लाइट का यूज़र आईडी और पासवर्ड आप अपने खुद से किस प्रकार से विद इन 5 मिनट के अंदर ही क्रिएट कर सकते हैं और साथ में आप लोग को दिखाएंगे कि आप किस प्रकार से डीजी पे लाइट में लॉगिन भी होंगे। तो डीजी पे लाइट का यूज़र आईडी और पासवर्ड क्रिएट करने के लिए बेसिकली आप सभी को डीजी पे लाइट के ऑफिशियल वेबसाइट में आ जाना है agent dot pay C S C dot I N, जिसका लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड यहाँ पर से आने के बाद कोई भी ऑप्शन नहीं होता है जहाँ पर से आप किसी भी तरह से आईडी को क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर सिंपली से आप लोग को यूज़र नेम एंड पासवर्ड का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसके बाद आप यहाँ पर से डायरेक्टली साइन इन कर सकते हैं। लेकिन आप सभी को बता दें कि यहाँ पर से आप लोग बहुत ही ईजी तरीके से लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पर से अगर आपने अभी तक आईडी के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तो आप सभी को बता दें कि विदाउट रजिस्ट्रेशन किए ही आप यहाँ पर से लॉगिन हो सकते हैं। लेकिन लॉगिन होने के लिए बेसिकली आप सभी लोग किस प्रकार से लॉगिन कर सकते हैं, तो आप सभी को बता दें कि जितने ओवरऑल स्टेट के सी एस सी वी एल ई हैं, आप सभी को पता होगा कि सी एस सी ग्रुप में एक मैसेज आया था जहां पर से आप लोगों को लॉगिन करने के लिए करना क्या पड़ेगा, आपके जो सी एस सी I D है उसके पहले आप लोग को ज़ीरो वन लगा देना है। उसके बाद आप अपने सी एस सी का I D इंटर करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर से पासवर्ड में सी कैपिटल देंगे, उसके बाद एस स्मॉल में देंगे, उसके बाद फिर स्मॉल में C at the rate one two three four, ये आप लोग को पासवर्ड होता है। उसके बाद आप यहाँ पर से साइन इन के ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर से देख सकते हैं कि लॉगिन सक्सेसफुली, यानी कि आप यहाँ पर से डायरेक्टली लॉगिन हो सकता है। आप सभी को बता दें कि जितने भी C S C V L है, सभी C S C V L का डीजी पे लाइट का यूज़र आईडी और पासवर्ड क्रिएट हो चुका है और उनके मेल में भी रिसीव हो गया है। जैसे कि आप यहाँ पर से देख सकते हैं कि मेरा ज़ीरो वन है, उसके बाद जो भी मेरा C S C I D है वो आप यहाँ पर से देख सकते हैं, C S C I D है। उसके बाद यहाँ पर से सिंपल से के वाई सी कंप्लीट करने के लिए होता है। जैसे ही यहाँ पर से हम अगर के वाई सी को कंप्लीट कर लेते हैं तो यहाँ पर से डीजी पे लाइट का सर्विस को हम यूज कर सकते हैं। इसी तरह से यहाँ पर से आपको दिखा देते हैं कि और भी मेरे पास सी एस सी I D है, उसे हम इंटर करके लॉगिन करके आप सभी को दिखा देते हैं। यहाँ पर आप सभी को बता दें कोई भी रजिस्ट्रेशन अब नहीं करना होगा। डीजी पे लाइट लॉगिन करने के लिए सिंपली से आप सभी को अपने सी एस सी I D के पहले ज़ीरो वन लगा देना है। उसके बाद आपका जो भी सी एस सी I D है उसे इंटर करेंगे यूज़र नेम में। उसके बाद यहाँ पर से पासवर्ड में सी कैपिटल, उसके बाद S C at the rate one two three four ये आप इंटर करेंगे। उसके बाद आप साइन इन के ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो आप सभी को बता दें कि यहाँ पर से आप सक्सेसफुली लॉगिन हो पाएंगे। हो सकता है आप सभी को यहाँ पर से एक दो बार लॉगिन फाइल्ड देखने को मिलेगा, लेकिन फिर भी अगर आप यहाँ पर से एक दो बार और ट्राई करेंगे तो आपको बता दें कि यहाँ पर से आप सक्सेसफुली लॉगिन हो पाएंगे, क्योंकि यहाँ पर से व्हाट्सएप ग्रुप के अलावा सीएससी के जो डीएम होते हैं उनके तरफ से ये मैसेज को जारी किया गया था, जहाँ पर से जितने भी C S C V L E सभी C S C V L E का आईडी डीजीपे लाइट में आने की मैपिंग कर दिया गया है। यहाँ पर से अब C S C V L E किसी भी तरह से विदाउट रजिस्ट्रेशन किए ही आप डीजीपे लाइट में लॉगिन कर सकते हैं, सारी सर्विसेज को भी यहाँ पर से एक्सेस कर सकते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पर से देख सकते हैं हमने दूसरे C S C I D को एंटर किए तो यहाँ पर से ओ टी पी भी सेंड कर दिया गया। तो लॉगिन करने के लिए बेसिकली यहाँ पर से अगर आप फर्स्ट टाइम लॉगिन करेंगे तो जीरो वन लगा के अपने C S C I D को एंटर करेंगे। पासवर्ड में आप लोग C S C at the rate one two three four enter करेंगे। उसके बाद आप जैसे ही साइन इन करेंगे उसके बाद जो भी आपके सी एस सी में मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उसमें एक ओ टी पी सेंड कर दिया जाएगा। उस ओ टी पी को आप इंटर करेंगे और वेरीफाई करेंगे तो आप डीजीपे लाइट में सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद आप सभी को बता दें कि यहाँ पर से आप लोग को केवाईसी कंप्लीट करना होगा। तो यहाँ पर से आप लोग देख सकते हैं कि इस तरह से आप लोग को यहाँ पर से देखने को मिलेगा। तो केवाईसी कंप्लीट करने के लिए आप यहाँ पर से जैसे ही लॉगिन करेंगे ओटीपी वेरिफिकेशन कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर से जैसे ही आप साइन इन के ऑप्शन में क्लिक करेंगे और यहाँ पर से साइन इन के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आपका आईडी सक्सेसफुली लॉगिन हो जाता है। तो पॉपअप को आप यहाँ पर से कट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर से आप लोग को केवाईसी कंप्लीट करने के लिए होता है, जिसके लिए कंप्लीट केवाईसी के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। केवाईसी आप लोग किस प्रकार से कर पाएंगे इसके लिए हमने कंप्लीट वीडियो बना रखे, लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा आप सभी को बता दें कि अगर आपका लाइक यहाँ पर से C S C I D नहीं लॉगिन होता है और पासवर्ड से नहीं लॉगिन होता है तो भी आप सभी को बता दें कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक मिलेगा। उस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद आप यहाँ पर से अपने सी एस सी I D के माध्यम से ही आप डीजीपे लाइट में लॉगिन होना स्टार्ट हो जाएगा। तो जाके अगर आप लोग को लॉगिन नहीं होता तो उस वीडियो को देख सकते हैं। सो I hope इस वीडियो में इतने।